Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको Midi dress की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने दो मीटर रेयॉन का कपड़ा लिया है और दो ही मीटर मैंने अस्तर का कपड़ा भी लिया है। और इस ड्रेस को आप यहाँ पर रेडीमेड बेल्ट के साथ भी पेयर कर सकते हैं। और मेरे चैनल और वीडियो से रिलेटेड सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि मिडी की लेंथ किस हिसाब से लेनी है। तो मिडी की जो रेडी लेंथ है वो है 41 इंच की, जिसमें से कि 14 इंच का ऊपर का अपर पार्ट है यानी कि बॉर्डर्स, और 27 इंच का बॉटम वाला पार्ट है। तो अब मैं इसी हिसाब से मिडी की कटिंग करूँगी। अब मैं सबसे पहले अपर पार्ट की कटिंग करूँगी। तो उसके लिए मैंने कपड़ा लिया है, ये कपड़े की लेंथ है और ये कपड़े का अर्ज है। और इसको मैंने देखिए इस तरह से अर्ज में एक बार यानी कि विड्थ वाइज मैंने इसको सेंटर से फोल्ड किया हुआ है और एक बार हमें इसको और फोल्ड कर देना है बिल्कुल सेंटर से विड्थ वाइज यानी कि अर्ज में। अब यहाँ पे देखेंगे कपड़ा हमारा चार फोल्ड में रखा हुआ है। अब सबसे पहले हमें यहाँ ऊपर टॉप में आधा इंच का मार्जिन ले लेना है जो सिलाई में दबेगा। अब इस लाइन को मैं स्ट्रेट कर दूँगी। तो देखिए मैंने इस लाइन को स्ट्रेट कर दिया है। अब ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से अंदर को शोल्डर्स के लिए निशान लगाना है। तो मेरे मेजरमेंट पे शोल्डर्स हैं साढ़े छः इंच के। अब यहाँ से नीचे को आर्म होल के लिए निशान लगाना है। आर्म होल्स भी मेरे मेजरमेंट में सिक्स पॉइंट फाइव इंच के। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर हमें बस्ट के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी आपका बस्ट साइज़ है आप उसको चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। मेरे मेजरमेंट में बस्ट है थर्टी टू इंच की, उसको चार से डिवाइड किया और आधा इंच की लूजिंग ऐड करी तो आया साढ़े आठ इंच। तो साढ़े आठ इंच पर मैंने निशान लगाया और इसको अब हमें आर्म होल वाले पॉइंट पर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब इसकी लेंथ के लिए मैं पहले निशान लगा लेती हूँ। तो देखिए जो ऊपर लाइन है मार्जिन वाली, उससे नीचे को हमें टॉप पार्ट की लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो मेरे मेजरमेंट में टॉप पार्ट की लेंथ है 14 इंच की और आधा इंच का मैं मार्जिन ले रही हूँ जो सिलाई में दबेगा। तो 14.5 इंच पे मैंने निशान लगाया। अब इस लाइन को मैंने स्ट्रेट कर दिया। अब यहीं पर हमें कमर के लिए निशान लगाना है। तो जितने भी आपकी कमर है आप उसको चार से डिवाइड करें और आधा इंच की लूजिंग ऐड करें। मेरे मेजरमेंट में कमर है 31 इंच की, तो उसको चार से डिवाइड किया और आधा इंच की लूजिंग ऐड करी तो आया 8.25 इंच। तो 8.25 इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। अब इस पॉइंट को ऊपर बस्ट वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से हमने ज्वाइन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें ऊपर को एक इंच पे एक निशान लगा लेना है, इनके वन इंच पे, और इस पॉइंट को हमें यहाँ फोल्डेड वाली साइड में हल्का सा घुमाव देते हुए ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर हमें बैक का आर्म होल कर्व बना लेना है। तो हल्का सा घुमाव देते हुए इस तरह से आप कर्व बना लें। इसके बाद थोड़ा सा आधा इंच का डीप करते हुए फ्रंट का आर्म होल कर्व बनाना है। तो ये मैंने फ्रंट का आर्म होल कर्व भी बना लिया है। इसके बाद यहाँ से फोल्डेड वाली साइड से अंदर को नेक विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो इसकी नेक विड्थ मैं तीन इंच की रख रही हूँ और फ्रंट नेक की डीपनेस के लिए मैं निशान लगा रही हूँ। तो फ्रंट नेक की डीपनेस मैं यहाँ पर छः इंच की रख रही हूँ।
अब इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए हमें एक बॉक्स बना लेना है और राउंड नेकलाइन का शेप बना लेना है। तो ये नेकलाइन बन गई है। अब बैक नेक की जो डीपनेस है वो मैं चार इंच की ले रही हूँ। चार इंच पे निशान लगाया और यहाँ पर भी हमें राउंड शेप देते हुए बैक की नेकलाइन बना लेनी है। यहाँ पर ये जो आर्म होल वाली लाइन है इसमें हमें आधा इंच नीचे पे एक निशान लगाना है और इसको ऊपर नेक विड्थ वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है शोल्डर स्लोप के लिए। तो ये शोल्डर स्लोप बना लिया है मैंने। अब हमें शोल्डर स्लोप में आधा इंच का मार्जिन ले लेना है और आर्म होल में कोई मार्जिन मैं नहीं ले रही हूँ। आप चाहें तो पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन ले सकते हैं और यहाँ साइड में एक से डेढ़ इंच का मार्जिन हमें ले लेना है। अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। सबसे पहले हम बैक का आर्म होल कर कट करेंगे। यहाँ पर हम नेकलाइन को कट नहीं करेंगे। अब हमें क्या करना है, एक पार्ट को उठाना है और दूसरे पार्ट में हमें बैक वाले हिस्से की नेकलाइन को ट्रेस कर लेना है इस तरह से। तो नेकलाइन ट्रेस कर लिए। अब मैं इस पार्ट को अलग हटा दूंगी और इस पार्ट को ऐसे ही रहने देना है और ये फ्रंट के आर्म होल करके कटिंग कर लेनी है। तो ये कटिंग पूरी हो चुकी है फ्रंट और बैक की। अब मैं इसके बॉटम वाले पार्ट की कटिंग करूँगी। तो बॉटम पार्ट के लिए मैंने कपड़ा लिया है, ये कपड़े की लेंथ है और मैंने कपड़े को लेंथ वाइज बिल्कुल सेंटर से इस तरह से फोल्ड किया है और इसको एक बार हमें विड्थ वाइज यानी कि अर्ज में सेंटर से फोल्ड कर देना है। यहाँ पर देखिए ओपन वाली साइड ये नीचे की तरफ को आई है, फोल्डेड वाली साइड ऊपर को है, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा कपड़े को पलट के रख दे रही हूँ। अब ये जो ऊपर ओपन वाली साइड है यहाँ पर हमें आधा इंच का मार्जिन ले लेना है जो सिलाई में दबेगा उसके लिए, और इस लाइन को स्ट्रेट कर देना है। अब ये जो लाइन खींची है यहाँ से नीचे को हमें इसके बॉटम वाले पार्ट की लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो मेरे मेजरमेंट पे लेंथ है 27 इंच की और उसमें एक इंच का मैं मार्जिन ले रही हूँ जो सिलाई में दबेगा, तो 28 इंच पे मैंने निशान लगाया। अब ये लाइन को बाहर को मैं स्ट्रेट कर दूंगी। तो देखिए मैंने इसको स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दिया है। अब इसकी कमर के लिए निशान लगाना है। तो कमर के निशान के लिए जो इसका अपर वाला पार्ट है पहले हमें उसको लेना है और इसको ऊपर ओपन वाली साइड से मिलाते हुए हमें रख देना है। ध्यान रहे फोल्डेड वाली साइड फोल्डेड वाली साइड की ओर को ही होनी चाहिए। अब जितना भी हमारा अपर वाला पार्ट का कपड़ा है उतने पे हम निशान लगा लेंगे और अब इस पॉइंट से बाहर को हमें तीन इंच पे एक निशान और लगाना है। ये एक्स्ट्रा कपड़ा इसलिए बढ़ाया ताकि हम यहाँ पर गैदर्स डाल सकें। अब इस पॉइंट को हमें नीचे बॉटम में स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो देखिए मैंने इसको स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दिया है। अब इसके बॉटम में हमें हल्का सा घुमाव देना है। तो देखिए नीचे से ऊपर को मैं ढाई इंच पे एक निशान लगा रही हूँ और इस पॉइंट को हमें फोल्डेड वाली साइड में हल्का सा घुमाव देते हुए ज्वाइन कर देना है। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब ये जो टॉप और बॉटम पार्ट है दोनों को हमें मेन कपड़े में भी कट कर लेना है और ध्यान रहे कि जो बॉटम वाला पार्ट है इसको हमें मेन कपड़े में थोड़ा सा ज़्यादा कट करना है। दो इंच करीब आप इसको लंबा कट करें मेन कपड़े में। तो मैं इसकी कटिंग कर लूँगी।
तो देखिए मैंने यहाँ पे इसकी कटिंग कर ली है। टॉप के दोनों फ्रंट और बैक कट कर लिए हैं और जो बॉटम वाला पार्ट है उसमें मेन कपड़ा दो इंच का नीचे से एक्स्ट्रा कट किया है मैंने। अब मैं इसकी स्टिचिंग आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले मैंने ये फ्रंट वाला पार्ट लिया है और ये कपड़े की सीधी तरफ है। अब अस्तर वाले कपड़े को हमें मेन कपड़े की सीधी तरफ पे रखना है और इसकी जो नेकलाइन है इसको दूसरी तरफ पे भी हमें ट्रेस कर लेना है पहले। और अब सेम मार्किंग के ऊपर हमें सिलाई लगानी है और सेम इसी तरह से इसके आर्म होल में भी हमें सिलाई लगानी है। तो आधा इंच की दूरी पे आप इसके दोनों आर्म होल्स में सिलाई लगा लें। इसके शोल्डर्स में साइड में और बॉटम में सिलाई नहीं लगानी है, सिर्फ आर्म होल्स में और नेकलाइन में सिलाई लगानी है। तो देखिए ये नेकलाइन है और सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसमें सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए नेकलाइन में मैंने इसके सिलाई यहाँ पर लगा दी है मार्किंग के ऊपर। अब सेम इसी तरह से हमें जो इसका आर्म होल है उसमें भी सिलाई लगानी है आधा इंच की दूरी पे। सेम इसी तरह से हमें इसका जो दूसरा आर्म होल है इसमें भी सिलाई लगा लेनी है। इसके दोनों आर्म होल्स में और नेकलाइन में मैंने सिलाई लगा दी है। अब इसकी नेकलाइन में हमें आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसको कट कर लेना है। इसके बाद इसकी नेकलाइन में हमें छोटे छोटे से कट्स लगा देने हैं, बस ध्यान रहे सिलाई ना कटे। सेम इसी तरह से आर्म होल्स में भी हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। और कट्स लगाने के बाद हमें इसके कपड़े को इसको सीधी तरफ को पलट देना है। सीधी तरफ को पलटने के बाद आप इसमें प्रेस कर दें ताकि इसमें अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। तो ये देखिए मैंने इसमें प्रेस कर दी है। अब मैं बैक वाला पार्ट बनाऊंगी, तो ये मैंने बैक वाला पार्ट लिया है। और ध्यान रहे दोनों की सीधी तरफ एक दूसरे की ओर मुँह करते हुए होनी चाहिए। इसके बाद हमें इसकी नेकलाइन में और आर्म होल में सिलाई लगानी है, लेकिन उससे पहले आप अपना फ्रंट पार्ट लें और उसको इसके ऊपर इस तरह से मिलाते हुए रख दें। ये जो नेकलाइन का जो मार्किंग है इससे मिलाते हुए हमें यहाँ पे इसको रखना है, देखिए। और जितने तक भी हमारे इसका शोल्डर आया हुआ है, ये फ्रंट वाले का शोल्डर आया है, वहाँ पे आप निशान लगा लीजिए। सेम इसी तरह से बॉटम वाले हिस्से में भी यहाँ पे हमें निशान लगा लेना है और दूसरी तरफ पे भी हम इसमें इसी तरह से निशान लगा लेंगे। अब ये फ्रंट वाले पार्ट को आप हटा दें और जहाँ तक भी हमने निशान लगाए हैं इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए हमें यहाँ पर अब सिलाई लगानी है। तो मैं इसकी नेकलाइन में और ये आर्म होल में सिलाई लगा के आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए मैंने इसकी नेकलाइन में सिलाई लगा दी है और देखिए यहाँ पे छोटे-छोटे से कट्स भी लगा दिए हैं। अभी हमें इसको फोल्ड नहीं करना है सीधी तरफ को, हम अपना फ्रंट वाला पार्ट लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे। ध्यान रहे जो फ्रंट वाले पार्ट की सीधी तरफ है वो हमारे बैक वाले के अस्तर की ओर को रखनी चाहिए, यानी कि उल्टी तरफ को होनी चाहिए। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पर मिलाते हुए रखेंगे और इसी तरह से करते हुए हमें बैक वाले पार्ट का अस्तर को उठाना है और अब ये फ्रंट वाला पार्ट यहाँ पे रखना है। इसके बाद ये जो फ्रंट वाले पार्ट के शोल्डर्स हैं, इन शोल्डर्स को हमें बैक वाले के अस्तर और मेन कपड़े के बीच में से निकालना है। तो ऊपर की तरफ से आप इसको इस तरह से बाहर को निकाल लें और सेम इसी तरह से जो हमारा दूसरा वाला शोल्डर होगा उसको भी मेन कपड़े और अस्तर के बीच में से हमें निकालना है और शोल्डर की तरफ से बाहर को कर देना है। अब बस हमें इसके जो शोल्डर्स हैं इसमें दोनों में आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर्स में सिलाई लगा दी है। अब हमें अस्तर का जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको उठाना है और ये कपड़े को खींचते हुए सीधी तरफ को पलट देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं शोल्डर्स, देखिए दोनों शोल्डर्स कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ फ्रंट और बैक में ज्वाइन हो चुके हैं। अब आप इसमें भी प्रेस कर लें जिससे इसमें अच्छे से फिनिशिंग आ जाए नेकलाइन में। तो मैं इसमें प्रेस कर दूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसमें प्रेस कर दी है, अच्छे से फिनिशिंग आ गई है। अब इसका मैं बॉटम वाले पार्ट की आपको सिलाई बताती हूँ। अब मैंने यहाँ पर बॉटम वाले का जो घेर था वो कपड़ा लिया है और इसको मैंने अस्तर के ऊपर रखा है। देखिए पहले अस्तर रखा है, उसके ऊपर मेन कपड़ा इस तरह से बिछाते हुए रखा हुआ है। ये कमर वाला हिस्सा है और ये लेंथ है स्कर्ट की। अब हमें इसे कमर वाले हिस्से में सिलाई लगानी है ताकि दोनों अस्तर और मेन कपड़ा आपस में जॉइन हो जाए। तो मैं इसमें सिलाई लगा दूंगी। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा के दोनों कपड़ों को जॉइन कर दिया है। अब इसका जो कमर वाला हिस्सा है हमने शुरुआत में तीन इंच बढ़ा के लिया था, तो अब इसमें हमें गैदर्स डालने हैं यानी कि चुन्नटें डालनी हैं। आप चाहें तो प्लीट्स भी डाल सकते हैं। और प्लीट्स या चुन्नटें डालने के बाद जो हमारा अपर वाले पार्ट की कमर का हिस्सा है इसको मैं इस तरह से दिखा देती हूँ आपको। तो अपर वाले पार्ट के जो कमर का हिस्सा है इतनी हमें इसमें प्लीट्स डाल के या गैदर्स डाल के इसको उतना बनाना है। तो देखिए मैंने इसमें गैदर्स डाल दिया है। अब मैं इसको थोड़ा सा साइड की तरफ को रख देती हूँ ताकि मैं आपको क्लियरली इसमें शो कर पाऊँ। तो देखिए इसके कमर वाला हिस्सा देखिए दोनों बराबर हैं और अब हमें इन दोनों पार्ट्स को ज्वाइन करना है। तो ज्वाइन करने के लिए आप जो अपर वाला पार्ट है इसका एक हिस्सा उठाएं, यानी कि फ्रंट वाला मैं यहाँ पर ले रही हूँ और इसको पलट के बॉटम वाला जो गैदर्स है उसके ऊपर रख दे रही हूँ। अब इसकी जो कमर वाला हिस्सा है इसमें हमें यहाँ पर दोनों को मिलाते हुए आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा देनी है। तो मैं इसमें सिलाई लगा दूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसके कमर वाले हिस्से में सिलाई लगा दी है और सीधी तरफ को पलटने के बाद ये इस तरह से दिखेगा। अब सेम इसी तरह से हमें इसका दूसरा वाला हिस्सा ज्वाइन करना है, यानी कि जो बैक वाला पार्ट है ये, इसमें भी हमें ये गैदर्स को ज्वाइन करना है। तो मैंने दूसरे हिस्से में भी गैदर्स डाल दिए थे। अब मैं इन दोनों पार्ट्स को ज्वाइन कर दूंगी। तो देखिए सेम इसी तरह से मैंने दोनों पार्ट्स यहाँ पर कमर वाले हिस्से में ज्वाइन कर दिए हैं। और इसमें अब हमें यहाँ साइड में अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग दोनों साइड पे सिलाई लगा देनी है और उसके बाद जो इसका बॉटम वाला घेर है इसको भी डबल फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है।